यहाँ पे आपके फेवरेट ब्लोगर्स और रेनिंग कॉंट्रोवर्सिस के रियक्शन लेकर आते रहते हैं चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना और उन पर कॉमेंट भी करना और चैनल के बेल आइकन को भी फ्रेस कर देना ताकि मेरे आने वाले हर नहीं वीडियो के नोडिफिकेशन आप तक बहुत सके तो आज मैं आप लोगों के साथ बहुत सारी बाते करने वाली हूँ वो बाते जो नेहा के खिलाफ जा रही है हर एक बाते मैं ये नहीं बोलती है अपने हर वीडियो में ही बोलती हो जो कुछ लोग बोल रहे हैं तुम तो नेहा की साइड ले रही हो नहीं से जब नेहा की सगाई हुई तब ही नेहा ने सचीन को छोड़ दिया था उसने बैक आउट कर लिया था और बकायदा अपनी पूरी जिंदगी सुमित के नाम करने के लिए उसने सोच लिया था लेकिन सचीन उसको ब्लैक मेल करने लग जया आप सब ये बात जानते हैं कि इस मुझसे बात करो नहीं बात करोगी तो हम तुमारा पोलमपटी खोल देंगे सोचिये कितना उस लड़की को टॉर्चर किया गया है इस सचीन के द्वारा बात करने के लिए वो लड़की अपनी जिंदेगी में खुश होना चाती थी अपनी एक नई दुनिया बसाना चाती लेकिन ये हैवान सचिन उसको उसकी लाइफ सेटल नहीं होने दिया और अन्त में उसने उसका रिष्टा तुडवा ही दिया जो वो चाहता था वो हो गया लेकिन सोचिये कि इस किस हद तक उस लड़की को ब्लैकमेल करा गया था कि लाइफ आया के हम खुद कंफ्यूज होत रखता है लेकिन असलियत जब खुली तो हम भी दंग रह गए कि उदर ब्लैकमेल किया जाता था कि मुझे मैसेज कर मुझसे बात कर और लाइम में आगे मैं तेरी सारी पोल पटी खोल दूंगा और जैसे ही नेहा एक वीडियो बनाई यहा पर हैवान सचिन ने सारा का सारा उसका चैट दुनिया जहान के चीजे सब कुछ खोल के दुनिया के सामने रख दिया तो आप बताए कि यह कौन से लोग हैं जो बोल रहे हैं कि नेहा की शादी खुद नेहा की वज़े से टूटी है नेहा ने अपनी शादी अभी इसलिए तोड़ दी क्योंकि उसको भी पत तुम लोगों को तुम लोगों तो यह सोचना चाहिए कि यह उसकी इंसानियत है यह उसकी अच्छाई है कि उसने अपना ब्लेम सिर्फ और सिर्फ अपने तक रखा और किसी तीजरे को इस मैटर में एंटर करने के लिए नहीं बोला कि उसकी भी इज़त मेरी वज़े से चल मतला पड़े लिखे सेंस कि जो अनपड़ हैं उनको नहीं समझ में आ रही है चीज़ें उनको बता दू कि जब कोई इंसान एक लीगल प्रोसीजर के तहत गुजर रहा होता है ना तो वह कोई भी सबूत किसी भी तरह का चैट सोचल मीडिया पे डिस्कलोज नहीं करता है न मैं भी अपना पक्ष रखोंगी मैं भी बताउंगी एक ओरत की बेस्ती हुई है तो मैं भी बोलूँगी क्योंकि आप सब उस सचीन की बातों पर कैसे विश्वास कर सकते हैं कि उसने सारी की सारी बाते सच बोली है आप बोलिये कि उसने वो बाते ड़ी जो उसके मनगणं कि जूट बोलता है, कि नेहा कु नीन्द की गोलियां खिला-खिला के उसकी सगाई करवाई गई, कितना बड़ा जूटा है और जो लोग मनीशा को कह रहे हैं कि नहीं नहीं बड़ी सथी सावीत्री उसके साथ गलत हुआ, उसने एक बार भी अपने पती का इस जूट को खोला कि नहीं मेरा पती गलत बोल रहा है उसको दवाईयां खिलाके सगाई पर नहीं मिठाई गई थी वो अपनी मर्जी से सगाई पर बैठी थी एक बार भी मनिश्या ने ये बात कबूली कि नहीं मेरा पती उसका सगाई तुड़वाना चाता एक बार भी कबूली मेरा पती मेरा पती मेरा हम दोनों के बीच में आ गई घंटा हम दोनों के बीच में आ गई यह जो कह रही है न कि मैं छोड़ के चली जाओं तो कभी नहीं होगा मैं कभी छोड़ के नहीं जाओंगी क्योंकि हमारे में यह नहीं होता है तो मैं उन ओडियंस को क्लियर कर देती ह कि ये दो मुहें बाते वो ओडियंस विश्वास करते होंगे जिनकी आख कान सब कुछ अंदे हो चुके हैं क्योंकि अगर मनीशा के गर में इंटरकास्ट मेरेज हो सकता है तो ये डाइबोर्स क्यों नहीं हो सकता है आप कुछ चोचिए कि इनके गर में ये सब चीज़े नही चूटेगा तुम जिस लेवल पे हो आज यहां पर वो तुम से नहीं चूटने वाला है क्योंकि तुम उस गरीबी में अपने माईके की गरीबी में नहीं जाना चाहती हो चाहें कुछ भी हो जाए हम खुद सब लोग देख रहे हैं कि किस तरीके से इनकी सासू मॉम सोकॉर बिमारी का नाटक मना के बैठ जाती है और मा और बाप दोनों नोकर चाकर बने हुए घर में खाना वाना पका के सास ससूर को खिला रहे हैं तो आप बताए कि जो इनसान के घर में मनीशा के घर में उसके ही माबाप जब नोकर की तरीके से ट्रीट हो रहे हैं और उसकी सास प्रेट के तब्यत खराम मना रही है, सोचिए कि वो इंसान अपना ससुराल का सुख छोड़के माई के क्यों जाना चाहेगा, ये तो एक पहाना हुआ ना, कि हमारे यहां यह सब नहीं होता है, लेकिन हमारे यहां दूसरी जाती में शादी जरूर होता है, तुछ एक रिकॉर रही है, कब तक आप खुद सोचिए कि उसको थोड़ा तो वक्त चाहिए था, अभी उसके सगाई को दो महीने भी नहीं वीते थे, थोड़ा अपने अंदर हिम्मत लाती, कुछ कर दी तब तो जाके उसको सचाई बताती, लेकिन उससे पहले उसके साथ ब्लैकमेलिंग स्ट हो गई थी, तो वो कहां कोई सच बता पाती, सच तो नहीं बता पाती, तो ये कौन से लोग है जो बोल रहे हैं कि मैंने बोला था कि सुमित को सच बता दो, उसका विश्वास हासिल कर लो, विश्वास तो सुमित का आज भी नेहा ने हासिल करके रखा था, लेकिन नेहा नह खुद फैसला लिया है जब सुमित से रिष्टा तोड़ने का तो इसमें कोई क्या कर सकता है उसको नहीं रखना उससे रिष्टा और नहीं करनी शादी क्योंकि जो लोग चाहते थे वो उसने कर दिया और वो अपनी बदनामी किसी और के सर माथे नहीं मड़ना चाहती है तो आप सब के घर में अगर आपकी बेटी होगी ठीक है आज कल के जमाने में तो बहुत फ्रैंक तरीके से बात करते हैं अगर आप शहरों में रहते हैं तो आज के जमाने में वो हर लड़की जो 20 साल के उपर 18 साल के उपर वो बोईफरेंस बनाना स्टार्ट कर दे रही है गई क्यूकि अगर आपकी बेटी ने उस आदमी से शादी करने को मना कर दिया जिसको उसने बॉइफरेंट बनाया और किसी दूसरे से शादी कर रही है ठीके तो आगर वो उसका बॉइफरेंट उसको बदनाम करने पे आया कियूकि वो खुद भी उसमें है आपनी भी गल् लेकिन आप अपनी बेटी के साथ क्या करेंगी, आप लोग् offer सोचिए कि आज कलका जमाना यह की नहीं है, पिर अगर social media पर किसी लड़की की इज़त बदनाम की गई, यह सोचिए कि globally किसी लड़की की इज़त बदनाम की गई, थी तो नहा शिंगल ही न, उसके आसपास तो कोई था नहीं उस वक्त जिस वक्त वो सचिन के साथ रिलेशन्शिप में थी तो गलती यहां सचिन की है की नहीं उस हैवान की है की नहीं कि वो अपनी बीवी को धोखा दे रहा था उससे रिष्टा रख रहा था और आज भी उसकी बीवी मनिशा उसको सती स अभित्री और पती परमेश्वर बना रहे हैं उस पे कोई कारवाई नहीं कर रही है और जब दुनिया माले कहते हैं कि तुम्हारा पती अगर लीजल ही देखा जाए तुम्हारे कितने सारे अधिकार है तुम उन अधिकारों का यूज़ करके अपने पती को सजा दिलवा सकती लेकिन नहीं तुमने तो उस लड़की को नंगा करा, उस मा को नंगा करा जिसकी एक छोटी सी बेटी है, उसी लड़की को तुम अपने गोद में खिलाई थी न, ताशी ताशी बहुत प्यार आता था, आज उस लड़की का मुह नहीं देखा था तुमने, जब उसकी मा को सरय आम पूरे ग्लोबली नंगा किया जा रहा था तब तुमने नहीं देखा और आज जब लोग तुम पे बोल रहे हैं कि तुम गलत हो तो आप मैडम को आ रहा है कि आप लोग मेरे मैटर में मत पड़िये तो आप अपना ये मैटर सोशल मीडिया पे क्यों लेके आई मैडम सोश तो आपको बोलना नहीं था क्योंकि आपको व्यूज लेने थे लेकिन आप जब लोग इनके खिलाफ बोलने लगए हैं तो इनको बड़ी मिर्ची लग गड़िये लेकिन लोग जब इनके साथ थे सारी रियक्शन चैनल साथ थे तब तो इनको बड़ा मज़ा आता तब तो तो इनों ने एक बार ही नहीं बोला कि आप लोग मेरे मेरे मैटर में मत पड़िए, लेकिन जैसे इनके मैटर में लोग पड़े और इनका मैटर गड़बडाने लगा, जैसा इन लोगों ने सोचा थव ऐसा नहीं जा रहा है, तो आप इनको प्रॉब्ल्म हो रह रही है कि शाधी से जादे जनता की ना ख्वाहिश है कि तुम लोगों का चैनल यूडियो पर एक्जिस्ट नहीं करना चाहिए क्योंकि इस तरीके के गंदगी भरे चैनल ना कोई भी नहीं देखना पसंद करता है तो आप लोग खुद बताईए कि इसमें सबसे जाधा सजा की हगदार कौन बनती है नहा या वो साइको सचिन और वेसी बात है साइको सचिन क्योंकि उसने दो लोगों को धोखा दिया है एक तो नहा को भी धोखा दिया है और दूसरी अपनी बीवी को धोखा दिया है उसने जो कि शाधी शुदा मर्द माल लो नहा को लोग बोल रहे गला तो उ उसके पास तो दो बाउंडेशन्स हो गए ना, एक तो इसने उस लड़की से राखी भी बंदवाई थी, दूसरी ये शादी शुदा था, फिर ये उस लड़की के साथ नाजाया संबंध क्यों रखा, ये सोसाइटी सिर्फ और तो कोई क्यों कोशती है, मर्दों को क्यों नही ही चाहिए, आप सुब अपनी राय जरूर से कॉमेंट सेक्शन में देना और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करते हुए जाना